एक बार फिर से यहाँ पर कई लोगों के confusion मुझे देखने को मिल रहे थे कुछ लोगों के comments मुझे आने को मिल रहे थे कि वहाँ पर उनका पूफना था जो हम विक reading करते हैं टेकनिकल अनलेजिस इंप्लीमेंट करते हैं वो क्या OTC में भी सही से पर करता है कि नहीं main questions यह मुझे जानने को मिले थे कि क्या जो विक reading है वो OTC markets में भी real तरीके से देखने को मिलती है कि नहीं तो हम एक बार फिर से OTC market में कुछ trades लेने वाले हैं और देखते हैं कि वहाँ पर जो हम विक reading करेंगे और जिनका explanation में आपको बताने वाला हूँ वो सच में किस हिसाफ से work करते हैं और क्या वहाँ पर difficulties देखने को मिलती हैं वाइस एक बार यहाँ CHF JPY में हमको बहुत अच्छी opportunity देखने को मिल सकती है अगर यह candle थोड़ा सा rejection के साथ में closing देता है तो हम next वाली candle पर trade लेने वाले है downward direction की और यह आज की हमारी पहली trade होने वाली है I hope so कि यहाँ पर wick से पता चल रहा है कि यहाँ पर sellers आएंगे तो हमने यहाँ पर downward direction के trade open का दी है फिर हाल और last के candle totally close हो चुकी है sellers के favor में अभी देखो यहाँ पर एक ही resistance tribe का यहाँ पर आपको देखने को मिल रहा होगा जिसको market ने यहाँ से break किया था उसकी बाद में उपर गया है अब retest करके final इसने यहाँ पर down का candle बनाया हुआ तो काफी ज़्यादा chances होने वाले हैं कि यह वाला candle जो है हमें red में देखने को मिलेगा लेकिन जैसा कि मैंने बता कि rejection देखने को मिलता लेकिन इसमें हुआ ऐसा है कि यह काफी ज़्यादा नीचे आ करके closing दिया हुआ red candle तो हो सक है कि risk का देखने को मिले बठा हम next candle पर martingle trade ले लेंगे I hope so कि हम martingle पर 100% win करेंगे क्योंकि यहाँ से dominance sellers की काफी ज़्यादा हमको देखने को मिल सकती है क्योंकि काफी ज़्यादा हमारा trend भी यहाँ पर down चल रहा है और उसकी बाद में इसने recently यहाँ पर देखो buyers को totally खतम कर गया था ठीक है उसकी बाद में यहाँ पर यह sellers की entry हुई थी तो यह काफी ज़्यादा दर्सार है कि downward direction का चलना चाहिए और यहाँ पर martingle trade दो trade open करने वाले हैं और यहाँ पर martingle open करने का भी बहुत बड़ा reason है वो भी आप लोगों को मैं यहाँ पर explain करता हूं करके अभी द direction के नीचे नीचे में closing दिया है और नीचे से जो नया low बनाया हुआ तो यहाँ से sentiment पता चलता है market का कि down जाने का sentiment ज़्यादा करके है ठीक है तो green candle ने हमारा एक plus minus का error दिया और हमने next candle पर downward direction के trade open की हूई है I hope so कि this will be a winning trade और देश सकते हो हमने $200 loss कर था और यहाँ पर $400 totally invested I hope so कि हम यहाँ पर बहुत अच्छा profit book करने वाले हैं इन OTC market ठीक है OTC में जो है आप लोग indicators मत apply क्या करो indicators में किसी भी market में न apply करो हो सके तो तो price action अब अगर आप apply करते हो तो CHF मतलब जो भी OTC markets है उसमें भी अच्छा खासा आपको result देखने को मिलेगा but Saturday Sunday को OTC market भी बहुत ही अच्छे margin के साथ में फिरहाल यहाँ पर win कर ली है वाइस एक बार फिट से हमारे पास में 15 सेकंड का समय बचा हुआ है इस candle पर और हमको downward direction की बहुत अच्छी opportunity देखने को 100% मिल सकती है हम यहाँ पर इस candle के closing का wait करेंगे और बहुत अच्छा reason है इस candle के पीछे मे और हमने trade open कर दिया है downward direction की बहुत अच्छी entry लगी है देखो reason बहुत ही simple अभी देखो यहाँ पर आपको एक resistance level भी देखने को मिल रहोगा ठीक है जहाँ पर यह market आया उसकी बाद में एक यह previous का green candle देखो यह काफी ज़्यादा छोटा बनाया ठीक है तो यह छोटा बनने का कारड क्या है क्योंकि यहाँ पर देखो buyers की candle आई उसकी बाद में फिर से यहाँ पर buyer की candle है उसकी बाद में यह छोटा सा chain तूट गई मतलब जो buying की chain थी वो तूट गई है उसकी बाद में यह जो फिरहाल की candle बनी है green वाली यह एक exhaustion candle जैसा हम इसको assume कर सकते हैं क्योंकि यह just buying में गया और उसकी बाद में just at a resistance इसने closing दे दिया उसकी साथ साथ इसने जब opening की थी इस green candle ने इसके नीचे में भी हमको विक देखने को मिल रहा है यानि कि यहाँ पर selling के pressures हमको काफी जादा देखने को मिलेंगे और यहाँ पर हमने downward direction के trade लगई and this is about to winning the trade और अभी तक subscribe नहीं किया है then definitely you are about to miss very much informative videos on this channel so subscribe down right now और हमने 321 हमने ये trade बहुत ही अच्छे margin के साथ में win कर लिए so this is the power of analysis एक बार फिट से हमें OTC के ही पेर में एक downward direction की same opportunity देखने को मिल रहे है जैसा कि हमने पिछली trade में जो reason था कहीं नहीं उससे मिलता जूता reason एक बार फिट से हमें देखने को मिल रहा है और हम यहाँ पर downward direction के trade 100% open कर देंगे ठीक है अभी यहाँ पर देखो एक resistance यहा पर break out हो गया तो यहाँ पर लोग क्या करेंगे इस candle से buying की तरफ देखने लगेंगे ठीक है तो जैसे ही लोग buying करेंगे market उनको trap करेगा और यह next वाली candle मुझे पता था कि यह red बनने के 100% chances है और मुझे यह भी पता था कि अगर यह वाली candle red नहीं बनती है यह जो current की है यह green में भी बनता है तो उसकी बाद में उसकी next वाली candle 100% down जाएगी यह मुझे security थी इस वज़े से मैंने एक trade open किया और यह trade भी win होने वाली है इस तरीके के अगर signal चाते हो loss require करना चाते हो अगर आपका loss हुआ है तो नीचे description में जाओ मेरा telegram link मिल जाएगा वहाँ से join कर सकते चैनल और जो signals आपको दिये जाएंगे वो totally 100% free of cost है और इसी तरीके के short shots win महाँ पर आपको देखने को मिलने आले है जो कि बहुत ही जादा profitable है अच्छा खासा महाँ पर profit देखने को मिलेगा हमने trade win कर ली है देख सकते हो हमने लगाता trade लगाई है और हमने winning कर ली है तो मैं फिरहाल यहाँ पर all trading नहीं करने वाला हूँ तो कि normal market मेरे लिए अभी फिरहाल सही से work नहीं कर रहा है और OTC में हमने एक ठीक ठाक profit यहाँ पर generate कर लिया है हो सकेगा तो हम night में all trade करेंगे तो वैस काफी लोगों का comment रहता है कि भाई आप demo में तो trading नहीं कर रहा हो तो ठीक एक बार में आप लोगों को site यहाँ पर refresh करके भी दिखा देता हूँ और यहाँ पर देख सकते हो हमने website आपके सामने में refresh किया और यहाँ पर leaderboard चेक करो हमने profit कर लिया 504 डॉलर का फिरहाल आज के लिए तो I hope सो कि आपको इस video से काफी जादा knowledge देखने को मिली होगी और न को सब्सक्राइब कर लो